Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd first semester. BEd first semester में जो आपका सब्जेक्ट है शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य यानी कि साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, इसके पांच चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है, एक सीक्वेंस से, अ, क्लासेस कंटिन्यू है, प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, आप वहां से इसको देख सकते हैं। आज चैप्टर सिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। ओके, आप, अ, BED का तो टॉपिक है ही, आप चाहे, अ, सीटेट की तैयारी में हो, टेट की तैयारी में हो, या जितने भी आपके टीचिंग एग्जाम्स होते हैं उनसे ना तो जीन पियाजे बच सकते हैं, ना तो जीन पियाजे से वो एग्जाम्स बच सकते हैं। So it is very important topic for all teaching exams. BEd का तो है ही टॉपिक। ठीक है, तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आप BED कर रहे हैं तो ये टॉपिक आपका जरूर होगा, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट, इसको हम पिक्चर्स के माध्यम से, एग्जाम्पल्स के माध्यम से बहुत आसान भाषा में इस कॉन्सेप्ट को आज हम लोग क्लियर कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं, देखिएगा। और इससे पहले मैं आपको बता दूं, आपकी शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से हमने कंप्लीट किया है पिछले क्लास में, उनको आप देख सकते हैं। जीन पियाजे के सिद्धांत को क्या कहते हैं? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। ओके, देखिए, समझिए पॉइंट को। जीन पियाजे जो हैं, इनका ये जन्म 1896 में और इनकी जो मृत्यु है 1980 में हुई थी। पियाजे जो हैं ये स्विट्जरलैंड के निवासी थे। कहाँ के निवासी हैं? स्विट्जरलैंड के निवासी थे। ये क्वेश्चन कई बार टेट में पूछ लेता है, हालांकि सीटेट में नहीं पूछेगा, टेट में पूछ लेगा। ये एक जीव वैज्ञानिक और मनोवैज्ञानिक थे। ठीक है, इनके सिद्धांत का नाम क्या है? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, या इसको विकासात्मक सिद्धांत भी कहते हैं, या फिर इसको अवस्था का सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, ज-, बल, अ, और इसमें फेमस क्या, किस नाम से फेमस है? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, ये फेमस है, बाकी इसके ये भी नाम हैं। पियाजे ने मुख्यतः बालक के मेंटल डेवलपमेंट पर ध्यान केंद्रित किया है कि बच्चे का जो मानसिक विकास होता है वो किस तरीके से होता है, किस स्टेज में किस तरीके का बालक का विकास होता है, किस स्तर पे आकर के, किस स्टेज में आकर के बच्चा कितना समझदार हो जाता है। इस चीज पर पियाजे ने बहुत बारीकी से अध्ययन किया है और उसको बहुत अच्छे तरीके से बताया भी है। पियाजे ने कहा है कि जो बच्चे हैं नन्हे वैज्ञानिक हैं। पियाजे ने बच्चों को क्या कहा कि बच्चे नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, उनके ची-, उनको चीज़ें दे दो तो उनको खोल करके तोड़ करके फिर से जोड़ने का प्रयास करते हैं, फिर से बनाने का प्रयास करते हैं, है ना।
पियाजे ने अपना जो अध्ययन है वो अपनी ही तीन संतानों का प्रेक्षण करते हुए आरंभ किया था। इस शुरुआत के क्रम में उन्होंने आगे अन्य बच्चों पर भी अध्ययन किया। संज्ञानात्मक विकास की व्याख्या करते हुए पियाजे ने कहा है, क्या कहा है पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की व्याख्या करते हुए? ये कहते हैं संज्ञान यानी कि जिसको हम कॉग्निटिव कहते हैं, ठीक है। संज्ञान प्राणी का वह भाग है जिससे वह वातावरण के संपर्क में आने पर अर्जित करता है। ये वो ज्ञान है जिसे वह जब बालक वातावरण के संपर्क में आता है तो प्राप्त करता है इस ज्ञान को। यह ज्ञान वातावरण के साथ समायोजन करने के लिए अति आवश्यक है। बालक का अपने एटमॉस्फेयर के साथ एडजस्ट करने के लिए अति आवश्यक है ज्ञान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, जन्म के समय बालक में केवल प्राकृतिक क्षमता रहती है। आयु और परिपक्वता के साथ-साथ उसके अंदर संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का विकास होता रहता है। भाई जब बालक जन्म लेता है तो उसके अंदर प्राकृतिक क्षमता ही रहती है। जैसे जैसे बालक की आयु बढ़ेगी, बालक मैच्योरिटी की तरफ जाएगा तो उसके अंदर कॉग्निटिव डेवलपमेंट होगा और प्रक-, संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का विकास होगा। पियाजे ने प्राणी के संज्ञान को उसकी जन्मजात संरचना एवं अनुभवों की अंतक्रिया का परिणाम कहा है। क्या कहा है पियाजे ने? क्या कहा है? प्राणी के संज्ञान को उसकी जन्मजात संरचना और अनुभवों की अंतरक्रिया का ही परिणाम बताया है। ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, हो सकता है आपसे पूछ ले कि ऐसा किसने कहा है टेट एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं। संज्ञानात्मक विकास जो है इसके कुछ महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हैं जो पियाजे ने दिए हैं। क्या कॉन्सेप्ट है? एक तो अनुकूलन है और इसके बाद अनुकूलन के बाद जो दूसरा है वो सौम्य धारण होगा, तीसरा इसका स्कीम्स है, चौथा स्कीमा होता है। आइए इनको समझते हैं, जिसमें जो हमारा पहला है अनुकूलन। पियाजे के अकॉर्डिंग बालकों में वातावरण के साथ सामंजस्य करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है जिसे अनुकूलन कहते हैं। अनुकूलन का मतलब क्या होता है? जो बालक हैं इनमें वातावरण के साथ एडजस्ट करने की जन्मजात क्षमता होती है, इसी को अनुकूलन कहा गया है। ओके, अनुकूलन प्रक्रिया जो है इसकी दो उप प्रक्रियाएं बताई गई हैं। एक तो आत्मसातकरण जिसको एसिमिलेशन कहते हैं, दूसरा समायोजन जिसको अकोमोडेशन कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए आत्मसातकरण क्या है, समायोजन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं और क्वेश्चन भी आपका यहीं से बनता है, समझिए। देखिए आत्मसातकरण का मतलब होता है पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना, यानी कि पूर्व ज्ञान को, जो ज्ञान आपने पहले से प्राप्त किया है उसके साथ में जब नया ज्ञान जोड़ दिया जाता है तो इसको एसिमिलेशन कहते हैं, इसको आत्मसातकरण कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि बच्चे ने इस डॉगी को देखा और आपसे पूछा कि ये क्या है, आपने उसको समझाया कि देखिए इसके दो कान हैं, इसकी पूंछ है, चार पैर हैं, ये ब्लैक कलर का है और ये भौंकता है, ये डॉग है, ये कुत्ता है। बालक समझ गया कि ठीक है ये डॉगी है।
दू, दूसरे दिन या कुछ दिन बाद बालक को इस प्रकार का एक डॉगी दिखाई देता है। अब बालक ने देखा यार ये कौन सा जानवर है, फिर उसको जो ज्ञान पहले से था वो उसको याद करता है कि इसके भी दो कान हैं, चार पैर हैं, एक पूंछ है, ठीक है, वो भी भौंक रहा था, ये भी भौंक रहा है। इसका मतलब जरूरी नहीं कि कुत्ता ब्लैक ही हो, जो डॉगी है वो वाइट भी हो सकता है, भूरे कलर का भी हो सकता है, तो ये भी क्या है, ये भी डॉग ही है। ओके, तो बालक समझ गया, उसने यहाँ पे अपने पहले से जो ज्ञान उसको प्राप्त था उसके साथ उसने नए ज्ञान को जोड़ा कि जरूरी नहीं कि कुत्ता इसी तरीके का खूब लंबा पूरा हो, कुत्ता छोटा भी हो सकता है, कुत्ता भूरे कलर का या व्हाइट कलर का भी हो सकता है, ठीक है, ये भी भौंक रहा है, ये भी भौंक रहा है, यानी कि ये भी क्या है, कुत्ता ही है, ये भी डॉगी ही है। तो इस तरीके से बालक ने अपने पहले से प्राप्त ज्ञान के साथ नया ज्ञान जोड़ लिया, इसी को एसिमिलेशन कहा गया। अब इसका जो दूसरा कॉन्सेप्ट है वो भी बहुत अच्छा है। फिर है समायोजन। समायोजन क्या होता है? पूर्व अनुभव में परिवर्तन करके जो ज्ञान आपको पहले से प्राप्त है, अब यहाँ पे आप उसमें कुछ चेंजेस करेंगे, कुछ बदलाव करेंगे, उसके बाद आप वातावरण के साथ तालमेल बैठाएंगे, इसी को समायोजन कहते हैं। अब बालक को कुछ दिन बाद एक बिल्ली दिखाई पड़ती है और बालक देखता है यार ये कौन सा जानवर है, कान तो इसके भी दो हैं, ठीक है, इसके भी दो कान हैं, चार पैर इसके भी हैं, पूंछ इसके भी है, लेकिन ये भौंकती नहीं है, ये क्या करती है, ये म्याऊं म्याऊं करती है, इसका मतलब ये डॉगी नहीं है, ये बिल्ली है, ठीक है। तो यहाँ पे बालक ने अपने जो पहले से उसको ज्ञान प्राप्त था कुत्ते के बारे में, अब उसने उसमें चेंजेस कर दिए। वो भौंक रहे थे, ये म्याऊं म्याऊं कर रही है, ये डॉग नहीं है, ये दूसरा जानवर है, ठीक है। तो इस तरीके से बालक ने यहाँ पे वातावरण के साथ एडजस्टमेंट किया, समायोजन किया। अब आगे बढ़ते हैं, सौम्य, साम्यधारण की बात करते हैं, इक्विलिब्रेशन की बात करते हैं। इसका जो कॉन्सेप्ट है वो अनुकूलन के कॉन्सेप्ट से मिलता जुलता है, ठीक है। अनुकूलन का कॉन्सेप्ट क्या है, जैसे ब-, क्या कहा था पियाजे ने कि बालक के अंदर वातावरण के साथ एडजस्ट करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है, वही अनुकूलन है। इसका कॉन्सेप्ट अनुकूलन के कॉन्सेप्ट से मिलता जुलता है। ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक आत्मसातकरण और समायोजन की प्रक्रियाओं के बीच एक संतुलन कायम करता है, ठीक है। यानी कि आत्मसातकरण और समायोजन की जो प्रक्रिया है, ये क्या था, ये यहाँ पे आत्मसातकरण था जिसमें जो बालक को पहले से ज्ञान था उसके साथ उसने नए ज्ञान को जोड़ दिया, और फिर जो समायोजन था अपने पहले से प्राप्त ज्ञान में उसने क्या किया, कुछ चेंजेस किए। तो ये जो बालक यहाँ पे आत्मसातकरण और समायोजन कर रहा था, ये उन दोनों प्रक्रियाओं के बीच को संतुलन कायम करता है उन, ठीक है। आत्मसातकरण और समायोजन की जो प्रक्रियाएं हैं उनके बीच में एक संतुलन कायम करता है। जब बालक के सामने ऐसी परिस्थिति या समस्या आती है जिसका उसे कभी अनुभव नहीं हुआ था, तो इससे उसमें एक तरह का संज्ञानात्मक असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। जब आपके भी सामने कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो आपके अंदर असंतुलन पैदा हो जाता है, जिसे दूर करने के लिए या जिसे संतुलन में लाने के लिए वह आत्मसातकरण या फिर समायोजन या दोनों ही प्रक्रियाएं करना आरंभ कर देता है। अब या तो आत्मसातकरण करे वो अपने पूर्व ज्ञान के साथ नए ज्ञान को जोड़े, या फिर क्या करे वो समायोजन करे कि भाई मतलब जो ज्ञान उसको पहले से उसमें कुछ परिवर्तन करे। तो इसी तरीके से वो क्या करेगा, अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएगा, है ना, संतुलन कायम कर पाएगा। ओके, अब इसके बाद इसी में आपके आता है जो संविधान हमारा टॉपिक है, इसी में आपके संज्ञानात्मक संरचना आती है। संज्ञानात्मक संरचना जिसको हम कॉग्निटिव स्ट्रक्चर्स भी कहते हैं, बालक के मानसिक संगठन या मानसिक क्षमताओं को ही संज्ञानात्मक संरचना कहा जाता है। बालक का जो मानसिक संगठन है या जो मानसिक क्षमता होती है उसी को संज्ञानात्मक संरचना कहा जाता है। अब इसके बाद मानसिक संक्रिया आती है जिसको मेंटल ऑपरेशंस कहते हैं। जब भी बालक किसी समस्या के समाधान पर चिंतन करता है, ठीक है, ये बालक है, इसको ऐसा होमवर्क दे दिया गया है कि इसके सामने प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, अब ये उस पर चिंतन कर रहा है कि मैं इस प्रॉब्लम को कैसे, इस क्वेश्चंस को मैं कैसे हल करूं। तो यहाँ पे बालक मानसिक संक्रिया कर रहा है। क्या कर रहा है? मानसिक संक्रिया कर रहा है। ठीक है, जब भी बालक किसी समस्या के समाधान पर चिंतन करता है तो वो मानसिक संक्रिया करते हुए समझा जाता है। ये दोनों चीज़ें आपकी संविधान के अंतर्गत आती हैं। अब इसके बाद आता है स्कीम्स। स्कीम्स क्या होती हैं? देखिए, व्यवहारों के संगठित पैटर्न, ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न को आसानी से दोहराया जा सकता है। इसका मतलब ये होता है कि जो पैटर्न एक बार आपके दिमाग में तैयार हो गया, बालक उसको आसानी से दोहरा सकता है। जैसे इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझें, बालक स्कूल जाने के लिए जब अपनी कॉपी किताब वर्ग रूटीन के अनुसार बैग में रखता है कि आज मेरा कौन सा डे है, आज आज बृहस्पतिवार है या आज शनिवार है, आज हमें कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, आज मुझे किस ड्रेस में जाना है, कौन से कौन से कलर के जूते वाइट पहनने हैं कि ब्लैक पहनने हैं, ठीक है, ट्रैक सूट पहनना या जो भी उनके स्कूल में उसके हिसाब से चलता हो, वो सब चीज़ें अपनी टाइम टेबल के अकॉर्डिंग बुक्स रख ली, ड्रेस पहन ली जिस हिसाब से है ना उनका चलता है, तो स्कूल ड्रेस पहनता है, जूता पहनता है, तब व्यवहार के ये सभी संगठित पैटर्न को स्कीम्स कहा जाता है। यहाँ पे बालक के दिमाग में वो सारी चीज़ें अब एक पैटर्न तैयार हो गया है कि मुझे ये दिन ये पहन के जाना है, इस दिन ये टाइम टेबल लेकर के जाना है। पहले जो पेरेंट्स उसके बैग में वर्क रूटीन के अकॉर्डिंग बुक्स, किताबें वगैरह रखते थे, अब वो बालक खुद कर लेता है। तो ये कहते हैं, इसे क्या कहा जाता है, इसे स्कीम्स कहा जाता है। यहाँ बालक अपने तैयार जो पैटर्न होता है उसको दोहराता है। स्कीमा की अगर बात करें बालक के दिमाग में जो चीज़ पहले से स्टोर होती है वह उनका प्रयोग करके किसी विषय के प्रति एक धारणा बनाता है, इसे स्कीमा कहा जाता है। ठीक है, जो चीज़ पहले से उसके दिमाग में स्टोर है वो उसका प्रयोग करता है और फिर किसी विषय के प्रति एक नया कॉन्सेप्ट तैयार करता है, एक धारणा बना लेता है, इसी को स्कीमा कहा गया है। ठीक है, तो ये इसके चार बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के, जिनको हमने समझा। अब जो संज्ञानात्मक पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई हैं उनको समझते हैं। देखिए, पियाजे ने पियाजे कॉग्निटिव डेवलपमेंट स्टेजेस में पहली जो अवस्था है इन्होंने वो जीरो से दो साल की बताई है, दूसरी अवस्था दो से सात साल की बताई गई है, तीसरी जो है वो सात से ग्यारह वर्ष की बताई गई है, चौथी जो अवस्था है वह बारह से लगभग अठारह वर्ष तक होती है, यानी कि पंद्रह पंद्रह। यहाँ पे ये जो अवस्था है वो ग्यारह वर्ष के बाद शुरू होती है और अठारह वर्ष तक लगभग मानी जाती है, बारह से अठारह भी इसको कहते हैं। अब देखिए, अब इसमें फर्स्ट पॉइंट हमारा आता है संवेदी पेशी अवस्था। ये पियाजे ने पहली अवस्था बताई है जो कि जीरो से दो वर्ष की होती है। ये जो जीरो से दो वर्ष की अवस्था है, इस अवस्था में शिशुओं का विकास छह उप अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। कितनी उप अवस्थाओं से होकर के? छह उप अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। पहली प्रतिवर्त क्रियाओं की अवस्था, जिसको स्टेज ऑफ रिफ्लेक्स एक्टिविटीज कहा जाता है, ये तीस दिन का, तीस दिन की अवस्था होती है। इस अवस्था में बालक सिर्फ बालक को चूसना, रोना और बाकी जो अन्य शारीरिक क्रियाएं होती वो करता है। जब सेकंड स्टेज में आता है, बच्चा एक से चार महीने का होता है, इसको प्रमुख वृत्तीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में बालक आत्मसातीकरण और समंजन करना सीख जाता है। तीसरी है गौण वृत्तीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था। ये यहाँ पे बालक चार से आठ महीने का हो रहा होता है। अच्छा, आपको पहले तो हम ये बताते हैं डियर फ्रेंड कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड यदि आप कानपुर यूनिवर्सिटी से BED कर रहे हैं, आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से BED कर रहे हैं, तो आपके लिए पेड कंटेंट अवेलेबल है। ठीक है, इसमें आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड कंप्लीट चारों सब्जेक्ट के नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। ध्यान रहे, हमारे नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से कोई भी कॉपी, किताब, क्वेश्चन बैंक, मॉडल पेपर कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं रह जाती है। सारा कंटेंट बहुत ही आसान भाषा में, पिक्चर्स के माध्यम से, एग्जाम्पल्स के माध्यम से आप समझ सकते हैं। करना क्या होगा नोट्स के लिए? नोट्स के लिए आप हमें मैसेज कीजिएगा nine six two eight one eight two six four nine, number note कीजिए nine six two eight one eight two six four nine. इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप नोट्स की जानकारी ले सकते हैं, लेकिन उसमें आप लिखिएगा BED 1ST SEMESTER, फिर अगर आप कानपुर यूनिवर्सिटी से हैं तो कानपुर यूनिवर्सिटी लिखिए, लखनऊ से हैं तो लखनऊ लिखिए। ठीक है, आपको प्रोसेस भेज दिया जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप नोट्स ले सकते हैं। तो आप जैसे यहाँ पे बालक जो है तीसरे नंबर पे हम, हम थे, गौण वृत्ति प्रतिक्रियाओं की अवस्था, यहाँ से बालक चार से आठ महीने का हो रहा है।
इस अवस्था में शिशु जो है वो वस्तुओं को उलटने पलटने और छूने पर अपना अधिक ध्यान देता है। ठीक है, चीज़ों को उलटने पलटने लगता है। वो जानबूझकर कुछ ऐसी अनुक्रियाओं को दोहराता है जो उसे सुनने या करने में रोचक और मनोरंजक लगती हैं, यानी कि ऐसी क्रियाओं को दोहराता है जिसको करने में उसे मज़ा आता है। ठीक है, जो उसे इंटरेस्टेड लगती हैं, ऐसी क्रियाएं करता है यहाँ पे बच्चा। फिर जो चौथी स्टेज होती है, अभी बच्चा दो साल का नहीं हुआ, यहाँ पे बच्चा आठ से बारह महीने का है। इसको गौण स्कीमेटा के समन्वय की अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में बालक जो है वो उद्देश्य और उस तक पहुंचने के साधन में अंतर करना प्रारंभ कर देता है। उद्देश्य और उस तक पहुंचने का साधन ये क्या है? उद्देश्य का मतलब यह है कि जैसे यदि कोई खिलौना छिपा दिया जाता है तो वह उसके लिए वस्तुओं को इधर उधर हटाकर खोज जारी रखता है। जैसे कोई पर्दा है, उसके पीछे अपने किसी चीज़ को छिपा दिया उसके खिलौने को, तो बालक उस पर्दे को हटा करके अपने उद्देश्य यानी कि अपने खिलौने तक पहुंचने का प्रयास करेगा। शिशु वयस्कों द्वारा किए जाने वाले कार्यों का अनुकरण भी प्रारंभ कर देता है। यहाँ पे बालक जो अठारह से बारह महीने का बच्चा है वो ये घर में घर में जो भी बड़ा है, जो पेरेंट्स हैं, बड़ा भाई बहन है, जैसी क्रियाएं वो करेंगे बालक उसी प्रकार की क्रियाओं को करना यहाँ पे अनुकरण करना प्रारंभ कर देता है। इमिटेशन यानी कि नकल करना बालक यहाँ पे प्रारंभ कर देता है। अभी जो पांचवी अवस्था है बारह से अठारह महीने की, जिसको तृतीय वृत्तीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में बालक वस्तुओं के गुणों को प्रयास एवं त्रुटि विधि से सीखने की कोशिश करता है। फिर आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट हमारी जो इसमें लास्ट स्टेज है दो साल की, मानसिक संयोग के द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था। यहाँ पे बालक 18 से 24 महीने का हो रहा है। इस अवस्था में बालक वस्तुओं के बारे में चिंतन करना प्रारंभ कर देता है। ओके, अब बच्चे में वस्तु स्थायित्व यानी कि ऑब्जेक्ट परमानेंस का गुण भी आ चुका होता है। यहाँ पे बच्चा दो साल का हो गया है। तो ये जो अवस्थाएं थी छः, जो पहली अवस्था है, ठीक है, इसमें छः उपअवस्थाएं आती हैं जिनको हमने समझ लिया। अब जो दूसरी स्टेज होती है प्री ऑपरेशनल स्टेज इसको कहते हैं, ये दो से सात साल तक की होती है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था प्री ऑपरेशनल स्टेज। अब ये जो स्टेज है इसमें भी दो पार्ट हैं, एक एक से दो से चार वर्ष तक की अवस्था है, दूसरी जो है चार से सात वर्ष तक की अवस्था है। एक बार ध्यान दीजिए, जो दो से चार वर्ष तक की अवस्था है इसको प्राक संप्रत्यात्मक अवस्था कहते हैं, और जो दूसरी चार से सात वर्ष तक की अवस्था है इसको अंतर्दर्शी काल कहा गया है। दो से चार वर्ष तक जो बालक होता है इस अवस्था में सूचकता विकसित हो जाती है। माँ की आवाज़ से माँ की प्रतिमा बालक के अंदर बन जाती है। सूचकता यानी कि सिग्निफायर का अर्थ समझता है और अपने प्रत्येक कार्य में प्रयोग करता है। अनुकरण और खेल द्वारा यहाँ पे बालक सीखता है। चार से सात साल का जो बच्चा होता है भाषा चिंतन और तर्क का विकास उसके अंदर हो जाता है। जो गणितीय संक्रियाएं हैं, जोड़ घटाना गुणा भाग कर लेता है, लेकिन उसमें जो छिपे नियम है उनको वो नहीं समझ पाता।
पलटावी गुण नहीं होता, यानी कि दो दूनी चार वो जानता है, लेकिन चार डिवाइड बाई दो बराबर दो कैसे हुआ ये उसके अंदर गुण नहीं आया हुआ होता है। ठीक है, अब इसको समझते हैं। इस आयु काल में क्या होता है, बालक को घटनाओं एवं वस्तुओं के अर्थ का ज्ञान हो जाता है और प्रतिमाओं का अंतःकरण वो प्रारंभ कर देता है। इस अवस्था के अंत तक स्वकेंद्रित एवं स्वार्थी न रहकर दूसरों से संपर्क स्थापित बालक करने लगता है। इस दौरान नई सूचनाएं एवं अनुभव ग्रहण करता है। इस अवस्था में भाषा का विकास प्रतीकों के माध्यम से बच्चे के अंदर होने लगता है, सिंबल्स के माध्यम से, चीज़ों के माध्यम से। बालक सामाजिक व्यवहार को खेल और अनुकरण के माध्यम से ग्रहण करता है। इस अवस्था में बालक कल्पना करना तो शुरू कर देता है, इमेजिनेशन करना शुरू कर देता है, लेकिन अभी वो तार्किक चिंतन करने में असमर्थ ही रहता है। इस कारण इस अवस्था को अतार्किक चिंतन की अवस्था भी कहा गया है। ओके, अब जो तीसरी स्टेज है सात से ग्यारह वर्ष तक की अवस्था, जिसको मूर्त संक्रियात्मक अवस्था यानी कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहा गया है। इस अवस्था में बालक दो प्रकार की क्रियाएं करता है। प्रथम क्रिया के अंतर्गत समाज में प्रमुख बनकर के रहना चाहता है, सात से ग्यारह साल तक का बच्चा है, प्रमुख बनकर के रहना चाहता है, मुख्य बनकर के रहना चाहता है। वो चाहता है कि लोग हमारी इज्जत करें, मेरी इज्जत करें, लेकिन उसको पूछता कोई नहीं है। दूसरे के अंतर्गत वो वातावरण की अनेक घटनाओं में अपने लिए उपयुक्त घटना चुन करके उसके साथ एडजस्ट होना चाहता है। उनमें तर्क और चिंतन करने की क्षमता प्रकट हो चुकी होती है। वह दूसरे के दृष्टिकोण को समझने लगता है कि ये जो कह रहा है इसकी बात का क्या मतलब है, ठीक है, ये क्या चाहता है, ये मुझसे ऐसा काम क्यों करवाना चाह रहा है। बालक सब समझने लगता है। किसी कार्य को करने से उसका क्या रिजल्ट होगा, ऐसा सोचना और चिंतन करना वो प्रारंभ कर देता है सात से ग्यारह वर्ष तक की अवस्था में। अब जो इसकी लास्ट स्टेज है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है, ये इसकी लास्ट स्टेज रहेगी। और आपसे कहना चाहेंगे कि यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। B.Ed के लिए बेस्ट कंटेंट आपको यहाँ मिलता है। और क्लास कैसे रही कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्लास हमारी लेव वाइगोत्स्की की रहेगी। देखिए, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक की अवस्थाएं मानी गई है। यह अवस्था संज्ञान विकास की अंतिम अवस्था है जो ग्यारह वर्ष के बाद प्रारंभ होती है। इस अवस्था में किशोरों का चिंतन अधिक लचीला हो जाता है और प्रभावी भी हो जाता है। उसके चिंतन में पूर्ण क्रमबद्धता आ जाती है। अब वे किसी भी समस्या का समाधान काल्पनिक रूप से सोचकर और चिंतन करने में सक्षम हो जाते हैं। ये होती है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। अब देखिए, एक बार मैं आपको बता दूं कि जो हमने जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत पढ़ा, इसमें क्या बताया गया है देखिए, इसके एक तो चार बहुत महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हैं, अनुकूलन, और दूसरा है साम्यधारण, तीसरा है स्कीम्स और चौथा है स्कीमा। ठीक है, फिर इन्होंने जो संज्ञानात्मक विकास की जो अवस्थाएं बताई वो बताई चार, जिसमें जो पहली अवस्था है जीरो से दो वर्ष की, उसमें छः उपअवस्थाएं होती हैं। फिर जो दूसरी है वो दो से सात वर्ष तक की होती है, जिसको पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहा गया है। फिर जो तीसरी है वो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज सात से ग्यारह वर्ष तक की। और फिर जो लास्ट है वो है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक की। इस तरीके से जीन पियाजे का जो सिद्धांत है वो कंप्लीट होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास रहेगी वो रहेगी हमारी लाइवागोस्की की, जिसमें भी हम बहुत एग्जाम्पल्स के माध्यम से, पिक्चर्स के माध्यम से चीज़ों को समझ पाएंगे बहुत आसान भाषा में। ठीक है, और आपसे कहना चाहेंगे यदि आप आपने अभी तक नोट्स नहीं लिए हैं, आप कानपुर यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं, आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं, तो फटाफट से जो नंबर आपको दिया गया है वहाँ मैसेज करके आप नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, नोट्स ले सकते हैं। बहुत बेस्ट कंटेंट आपको यहाँ मिलने वाला है। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।